Hello friends, welcome back my YouTube channel Technical Mustak. Friends, आपको है मोबाइल रिपेयरिंग से प्यार तो जुड़ जाइए हमारी इस छोटी सी फैमिली के साथ। जी हाँ दोस्तों, मेरा नाम है मुश्ताक और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Technical Mustak. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, यदि आपके वीवो के S1 Pro model में यदि इसका पावर की अगर वर्क नहीं करता है, उसका हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। मैं पूरा विश्वास के साथ आपको कह सकता हूं दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो को अच्छे से देख लिया है, समझ लिया है, तो दोस्तों आपको इस मोबाइल में पावर की से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, अगर पावर की वर्क नहीं कर रही है, ऑटोमेटिक वर्क कर रही है, और ये जो वर्क करती कैसे है, तो ये सब सोल, इसका सॉल्यूशन आपको इसी वीडियो में देखने को मिलने वाला है। दोस्तों आपको ये वीडियो देखने के बाद दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको इसका पावर की का जो ट्रैक होता है उसको समझाने के साथ साथ आपको ये भी बताऊंगा कि दोस्तों हमारे मोबाइल में पावर की वर्क कैसे करती है। जब हम पावर की को प्रेस करते हैं तो हमारा मोबाइल ऑन क्यों हो जाता है, इसको भी हम समझेंगे। तो दोस्तों हम यहाँ पर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले देख सकते हैं हमारा यहाँ पर सामने है वीवो S1 का, यहाँ पर इसका मदरबोर्ड है, ठीक है। उसमें यहाँ पर देख सकते हैं जो ये वाला कनेक्टर है, यहाँ पर हमारे वॉल्यूम, वॉल्यूम और पावर की का यहाँ पर पता यहाँ पर कनेक्ट होता है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले हमारे जो ये दो पिने हैं, यहाँ पर है हमारे इसकी पावर की की सप्लाई यहाँ पर आती है, ठीक है। पावर की की सप्लाई यहाँ पर आती है। और अब दोस्तों ये पावर की का जो ट्रैक होता है वो स्टार्ट कहाँ से होता है, उसको हम स्टेप बाय स्टेप में समझते हैं। सबसे पहले हमारा पावर की यहाँ से जाता नहीं, यहाँ पर तो हमारी पावर की सप्लाई आती है, इस चीज़ को समझे। यहाँ स्टार्ट कहाँ से होता है, तो स्टार्ट होता है सबसे पहले हमारे इसकी पी एम आई आई सी से। यहाँ पर जो ये वाली आईसी लगी है, ये है इसकी पी एम आई छः सौ बत्तीस, इस आईसी का नंबर है, ये आप समझ लीजिए ये सेकेंडरी पावर आईसी है, ठीक है। ये सेकेंडरी पावर आईसी है, उसकी यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर हमारी इसकी पावर की की सप्लाई निकलती है, यहाँ पर आती नहीं है, इससे निकलती है, ठीक है। तीर का निशान लगा दिया, समझ जाइएगा। उसके बाद यहाँ से सप्लाई जाती है हमारे यहाँ पर, यहाँ जाती है, और उसके बाद कहाँ पर जाती है, इसको ले जाते जाते हैं, ले जाते जाते हैं, और उसके बाद आपको यहाँ पर <clears throat> ठीक है, यहाँ पर आपको एक रजिस्टर दिखाई दे रहा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ये वाला आपको रजिस्टर दिखाई दे रहा होगा, <clears throat> इस रजिस्टर के नीचे की तरफ जो ये वाला पॉइंट है, इस पर हमारे इसकी सप्लाई आती है, <clears throat> ठीक है, इस वाले पॉइंट पर आती है, समझ रहे हो आप। और उसके बाद कहाँ पर जाती है, उसके बाद दोस्तों यहाँ से वापस आगे जाती है हमारे इस मेन पावर आईसी में, ठीक है। अच्छे से स्टेप बाय स्टेप समझे तभी आपको समझने का मज़ा आएगा, ठीक है। जो आपको यहाँ पर ये पावर आईसी दिखाई दे रही होगी, इस पावर आईसी के यहाँ पर आप देख सकते हैं, इधर से काउंट करोगे तीन छः तीन नौ, देखो इधर से आप काउंट कर लेना, एक दो तीन चार पाँच छः और एक दो तीन, इस वाले पॉइंट पर, ठीक है, इस वाले पॉइंट पर हमारे इसकी सप्लाई यहाँ पर आती है।
ठीक है, अब समझ में आ गया किस तरीके से आ रहा है। हमारे यहाँ पर इसकी पीएमआई 632 से यहाँ से निकल रही है, ठीक है, यहाँ से निकल रही है, यहाँ से निकल कर गई हमारे इस रजिस्टर के यहाँ पर नीचे का पॉइंट है उस वाले पॉइंट पर, और उसके बाद यहाँ से कहाँ पर गई, और यहाँ से गई दोस्तों हमारे यहाँ पर इस पावर आईसी में। यहाँ तक तो सप्लाई समझ में आ गई। और उसके बाद कहाँ पर जाती है, उसके बाद दोस्तों हमारे इस रजिस्टर से बाहर निकलती है और उसके बाद हमारे जाती है इस वाले डायोड के अंदर। ठीक है, यहाँ पर जो ये आपको डायोड दिखाई दे रहा है, इस डायोड के इस वाले पॉइंट पर हमारी इसकी सप्लाई चली जाती है, सॉरी सॉरी इस डायोड के इधर वाले पॉइंट पर। ठीक है, यहाँ से निकलती है हमारे इस वाले डायोड के इस पॉइंट पर। ठीक है, इस तरीके से हो गया इसका ट्रैक यहाँ से, अरे यार ठीक है गलत, ठीक है, यहाँ से सप्लाई हो गई हमारी, और उसके बाद इस डायोड के बाद कहाँ पर आ गई, इस वाले पॉइंट पर। अब दोस्तों ट्रैक समझ में आ गया, आया ना समझ में। हमारे यहाँ पर पीएमआई 632 से निकला, उसके बाद गया हमारे इस रजिस्टर के इस वाले पॉइंट पर, यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर आया, और इस वाले पॉइंट से गया हमारे यहाँ पर इस पावर आईसी के इस वाले पॉइंट पर। ठीक है, और इस वाले पॉइंट पर आया, और उसके बाद हमारे यहाँ से गया हमारे इस रजिस्टर से, रजिस्टर के इस वाले पॉइंट से होते हुए हमारे यहाँ पर इस वाले पॉइंट डायोड के इस पॉइंट पर आया, और उसके बाद हमारे यहाँ पर इसमें चला गया। तो अब दोस्तों ये पावर की वर्क कैसे करती है, दोस्तों जो हमारा पावर की होता है वो लॉजिक लो और लॉजिक हाई पर काम करता है। हमारा मोबाइल का कोई भी सर्किट होता है वो हमेशा लॉजिक लो और लॉजिक हाई पर काम करता है। अब ये लॉजिक लो और हाई क्या है इसको आप समझ लीजिए। देखो इसको एक साइड में रख दीजिए, नहीं समझ में आ रहा आगे समझ में आएगा, क्योंकि मैंने अभी एक्सप्लेन कर दिया तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो इसलिए दोस्तों मैं अब आपको समझाता हूँ। देखो सबसे पहले हमारे इस पी एम आई छह सौ बत्तीस से यहाँ से वोल्टेज निकलता है, यहाँ से इस वाली लाइन से जाता है। मान लेते हैं कि यहाँ पर 1.8 का 2 वोल्ट मान लेते हैं, यहाँ से निकल रहे हैं 2 वोल्ट। हर मोबाइल में अलग अलग होता है, वो कंपनी के डिज़ाइन के अनुसार रहता है, ठीक है। और जहाँ पर पी एम आई छह सौ बत्तीस लगी उसमें सेम रहता है, लेकिन दोस्तों मैंने यहाँ पर इसको काउंट नहीं करा है, आप देख लेना, ठीक है। यहाँ से कुछ वोल्टेज निकलता है, मान लेते हैं, मान लेते हैं कि यहाँ से 2 वोल्ट निकल रहा है, ठीक है। वो 2 वोल्ट यहाँ से निकलता हुआ कहाँ गया, यहाँ से निकलता हुआ कहाँ आ रहा है, यहाँ से आ रहा है दोस्तों हमारे इस वाली लाइन से आ रहा है, यहाँ से इस वाली लाइन से वोल्टेज आ रहा है, यहाँ से आ रहा है, यहाँ से आ रहा है, इस वाले रजिस्टर के इस वाले पॉइंट पर चला गया, और इस वाले पॉइंट पे चला गया तो ये तार भी इससे जुड़ा हुआ ना, तो यहाँ से वापस गया, कहाँ जाएगा, ये हमारी पावर आईसी में जाएगा। तो पावर आईसी में कहाँ जा रहा है, पावर आईसी में यहाँ से जा रहा है हमारे इस वाले पॉइंट पर। तो यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर भी यहाँ पर दो वोल्टेज आएगा, दो वोल्ट, ठीक है। यहाँ पर भी दो वोल्टेज आ रहा है, तो फिर क्या होगा, तो फिर ये हमारा ये दो वोल्टेज है वो हमारे इस रजिस्टर के इसमें से होकर निकलेगा, इस वाले पॉइंट से निकलेगा। तो यहाँ पर रजिस्टर में कुछ वोल्टेज कम होता है, लेकिन हम मान लेते हैं कोई भी वोल्टेज कम नहीं हो रहा है, वो सेम वोल्टेज आपको यहाँ पर मिल रहा है, सेम नहीं मिलना चाहिए, कुछ वोल्टेज कम होता है यहाँ पर, ठीक है, रजिस्टर की वजह से। यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर वोल्टेज आ गया, ठीक है, ये दो वोल्टेज यहाँ पर आया और उसके बाद ये दो वोल्टेज कहाँ पर आया, यहाँ से होता हुआ इस वाली लाइन से आ रहा है हमारे यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर, यहाँ पर भी दो वोल्टेज आ गया। तो अब दोस्तों पावर की कैसे वर्क करती है, अब दोस्तों जब हम पावर की को प्रेस करते हैं, दबाते हैं, तो ये वाला जो पावर की का पॉइंट है हमारे ग्राउंड के साथ शॉर्ट होता नहीं होता है। जब हम पावर की के एंटीने को यहाँ पर ग्राउंड के साथ शॉर्ट करते हैं तभी तो पावर की वर्क करती है। तो दोस्तों क्या होता है, जब हम यहाँ पर मान लेते हैं कि जब हम पावर की को प्रेस किया तो जो ये वाली लाइन है इसके साथ में शॉर्ट हो गई। तो दोस्तों जैसे ही इस लाइन के साथ में शॉर्ट हुई तो यहाँ पर जो इस लाइन में दो वोल्टेज आ रहा है, ठीक है, ये आपको कंफ्यूज नहीं होगा, इस वाले पॉइंट पे ये माइनस हो गई और उसके बाद दोस्तों इस वाले लाइन से वोल्टेज आ रहा है, ठीक है। जब आप इसको ग्राउंड से कनेक्ट करोगे तो ये दो वोल्टेज भी ग्राउंड हो जाएगा। तो यहाँ पर ग्राउंड हो गया तो यहाँ पर वोल्टेज क्या हो जाएगा, जीरो। तो जैसे ही वोल्टेज यहाँ पर जीरो हुआ तो कहाँ पर वोल्टेज होगा जीरो, यहाँ पर भी वोल्टेज जीरो हो जाएगा। अगर यहाँ वोल्टेज जीरो हुआ तो हमारे इस पावर आईसी के इस वाले पॉइंट पर भी क्या हो जाएगा, वोल्टेज जीरो। जैसे ही यहाँ पर इस पावर आईसी के इस वाले पॉइंट पर वोल्टेज जीरो हुआ तो हमारे यहाँ पर पावर आईसी को इस तरीके से प्रोग्राम किया जाता है, इस तरीके से डिज़ाइन किया जाता है, इस तरीके को इसको बताया जाता है और समझाया जाता है कि अगर आपके पावर आईसी, अगर आपके इस वाले पॉइंट पर वोल्टेज जीरो हो गया तो आपको मोबाइल को ऑन करना है। ये इंजीनियर होते हैं जो हमारे इस पावर आईसी को डिज़ाइन करते हैं, प्रोग्राम करते हैं बाइनरी कोड से कि अगर यहाँ पर आपके वोल्टेज जीरो हो गया, वोल्टेज जीरो हो गया इसका मतलब यहाँ पर इसका लॉजिक लो हो गया, वोल्टेज जीरो हुआ इसका मतलब वोल्टेज लॉजिक लो हो गया। जैसे ही लॉजिक लो हुआ तो आपका मोबाइल ऑन हो गया। समझ में आया? तो इस तरीके से होता है इसका ट्रिक, तो और इस तरीके से होता है इसका वर्किंग प्रोसेस। तो I hope दोस्तों जो मैंने यहाँ पर आपको बताया है, समझाया है, वो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। और दोस्तों अगर आपका ये वाला डायोड अगर निकल जाता है तो फिर शॉर्ट हो जाता है, तो क्या होता है, यहाँ पर अगर शॉर्ट हो गया तो यहाँ शॉर्ट होते ही क्या होता है, ये जो दो वोल्टेज है वो हमारे यहाँ पर ग्राउंड हो जाता है। जैसे ही ग्राउंड होता है वोल्टेज जीरो होता है तो हमारा पावर की ऑटोमेटिकली वर्क करने लगता है, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों इस तरीके से ये वर्क करता है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।